दूस्तों आज हम बात कर रहे हैं पूरी दुनिया में अपने शांदार ट्रैक से सबको नचा देने वाले डीजे, रिकॉर्ड प्रोडूशर और म्यूजिशियन मार्टिन गैरेक्स के बारे में दूस्तों कुछ म्यूजिक्स ऐसे होते हैं जिसे सुनते समय हम बाकी सारे की ये भुन जाते हैं और उन ट्रैक्स की बनाई हुई किसी अलग दुनिया में चले जाते हैं और मार्टिन गैरेक्स ऐसे ही बहुत सारे शानदार ट्रैक से पुरी दुनिया पर राज कर रहे हैं और खास कर उन्होंने जो एनिमल्स गाने के लिए म्यूजिक दिया था वो तो ला जवाब है मार्टिन गैरेक्स 2016 और 2017 में डीजे मैग की टॉफ 100 की लिस्ट में पहले नमबर पर बने हुए हैं और सिर्फ 21 साल की उम्र में ही उन्होंने ये शानदार सफलता हासिल कर ली तो जलिए दोस्तों मार्टिन गैरेक्स की हम पूरी स्टोरी जानते हैं कि किस तरह से विए एक साधारन बच्चे से मशूल डीजे बने तो दोस्तों कहानी की शिर्वात होती है 14 माई 1996 से जब नीदर लैंड के आमस्टल वैन में मार्टिन गैरेक्स का जन हुए उनके पिता का नाम जिरार्ड और मा का नाम कैरिन है इसके अलावा उनकी एक बहन भी है जिनका नाम लौरा है मार्टिन को वैसे तो म्यूजिक का शौक बचपन से ही था और जब वो सिर्फ आठ साल के थे तब उन्होंने गिटार वजाना भी सीख लिया लेकिन डीजे बनने का शौक उनमें 2004 से आया जब उन्होंने टियर्ष्टो को एथेंस में हुए ओलंपिक गेम्स में परफॉर्म करते हुए देखा और फिर इसके बाद टियर्ष्टो का ही ट्राफिक ट्रैक सुनने के बाद गैरिक्स उनसे इतना इंस्पायर हुए कि उन्होंने अपने लेप्टॉप में FL Studio Software डालकर म्यूजिक बनानी शुरू कर दी मार्टिन गैरिक्स की शुरुवात BFAM ट्रैक से हुई जिसे कि उन्होंने जूलियन जॉर्डन के साथ परफॉर्म किया था और फिर आगे चल कर उन्होंने 2012 में स्पायनिन रिकॉर्ड के साथ कॉंट्रेक्ट साइन कर Error 404 नाम से ट्रैक रिलिज किया और फिर 2013 में मार्टिन एक प्रोड़क्शन स्कूल से ग्रेजवेट हुए जिसका नाम था हर्मन ब्रोड अकाडमी अलकि इसी बीच मार्टिन गैरेक्स के बहुत सारे ट्रैक्स आते रहे लेकिन लोगों में उनकी असली पहचान जून 2013 से हो पाई जब उन्होंने खुद की सोलो एनिमल्स रिलिज की यह अलबम यूरोप में बहुत बड़ी हिट साबित हुई और बीटपोर्ट के नमबर वन पर पहुँचने वाले मार्टिन गैरेक्स सबसे कम हमर के आर्टिस्ट बने दोस्तो बीटपोर्ट बेसिकली अमेरिका की एक बहुत ही फेमस ऑनलाइन म्यूजिक स्टोर है जो की खास करके डीजे ट्रैक्स के लिए जानी जाती है आगे चलकर 30 सितमबर 2013 को गैरेक्स ने प्रोजेक्ट टी का रिमिक्स रिलीज किया जो की अपने रिलीज के कुछ समय के अंदर ही बीटपोर्ट चार्ट के पहले नमबर पर फिर से छा गया और लोगों ने भी इस ट्रैक्स की काफी सराना थी 2013 में मार्टिन को अपने शांदार काम के चलते कई सारे एवार्ड्स भी मिले और डीजे मैग्जिन्स के टॉप 100 की लिस्ट में उन्हें 2013 में 40 वे नमबर पर और 2014 में 4 नमबर पर जगा मिली आगे चलकर इसी साल उन्होंने 2014 के अल्ट्रा म्यूजिक फेस्टिवल में अपने कई सारे और भी नए ट्रैक परफॉर्म किये जिसे कि उन्होंने अभी तक रिलीज भी नहीं किया था और फिर 2014 में गैरेक्स की प्रॉक्सी, वाइरस, टर्न अप दे स्पीकर जैसे कई और भी ट्रैक आई और फिर फरवरी 2015 में उनके फेस्बुक पेच पर 10 मिलियन से भी ज्यादा लाइक सो चुके थे और इसी खुशे में उन्होंने अपने फैंस को शुक्रिया कहने के लिए फॉर्बिडेन वॉइसेज नाम के ट्रैक को बतार गिफ्ट रिलेज किया और फिर 2015 फरवरी में ही जाने माने अमेरिकन सिंगर अशर के साथ उनका डोंट लुक डाउन सिंगल आया इसके अलामा एडवर्ड शीरन जो की कई सारे ग्रैमी एवार्ड जीच चुके हैं उनके साथ भी गैरिक्स ने रिवाइंड रिपीट इट ट्रैक पर साथ काम किया 26 अगस 2015 को अपनी म्यूजिक ओनर्शिप की वज़ह से कई सारे विवादों के चलते गैरिक्स ने इस पैने रिकॉर्ड को छोड़ दिया और फिर अपना खुद का रिकॉर्ड लेबल STMPD रिकॉर्ड बनाया 26 जुलाई 2016 को मार्टिन गैरिक्स ने सोनी म्यूजिक इंटरनेशनल के साथ वर्ल्ड वाइट कॉन्रेक्ट साइन किया और फिर 2016 अक्टूबर में उनको DJ मैगजिन के अनुसार दुनिया के टॉप 100 DJ में पहले नमबर पर जगा मिली ये अवाड पाने वाले वह सबसे कम उम्र के आर्टिस बने और फिर 2017 का साल भी मार्टिन के लिए बहुत ही जबरदस्त रहा स्केर टूबी, लॉनली, बाइट और देफर यू की तरह ही 2017 में उनके बहुत सारे ट्रैक्स है और इसी साल वो फोप्स की हाई पेड डीजे की लिस्ट में शामिल हुए उनकी बारा महिने की कमाई 19.5 मिलियन डॉलर साकी गई हलाकि इस लिस्ट में पहले नंबर पर कैलविन हैरिस हैं जिनकी सालाना कमाई करीब 46 मिलियन डॉलर है साथी 2017 में भी डीजे मैक्जिन्स के रैंकिंग में बिना बदलाओ के मार्टिन गैरिक्स पहले नंबर पर बने हुए हैं और इन सब के अलावाभी गैरिक्स दिल के बहुत ही अच्छे इंसान है उन्होंने गरीब और बेसहाय लोगों के लिए बहुत सारे चैरिटी शो भी किये 2016 के इंडिया टूर के दौरान उन्होंने मुंबई में एक शो किया था और यह शो उन गरीब बच्चों की मदद के लिए था जो कि खुद की पढ़ाई का खर्च नहीं उठा सकते थे और इस शो के जरिये जो भी पैसे कलेक्ट हुए थे उससे 10,000 बच्चों के एजुकेशन में मदद की गई थी तो दोस्तों ना केवल मार्टिन गरीक्स के द्वारा बनाए गए ट्रैक्स लोगों के दिलों को चुझाते हैं बलकि उनके द्वारा किये गए मानावता की भलाई का काम भी उनके मानसिक्ता को साब साब दिखाता है उम्मीद है कि मार्टिन गैरेक्स के यह लाइप स्टोरी आपको जरूर पसंद आई होगी आपका बहुमोली समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद